इस वाले बग की जो बाउंटी होगी हो मैं community पर community tab पर post कर दूँगा तो पहले मैं बता देता हूँ यह application किस तरीके की थी जैसे हमारा instagram होता है महाँ पर कुछ post कर सकते हैं profile view कर सकते हैं बस यह बिल्कुल वैसी application थी यहाँ पर bug कुछ ऐसा था जो भी मेरी profile view करता मतलब जैसे ही कोई मेरी profile पर click करता उसका जो IP address है, exact location है, city coordinates, OS, browser info सब कुछ मेरे पास आ जाता तो चलिए देखते हैं कैसे तो vulnerable functionality थी यह change photo मतलब profile photo upload करने वाली और जैसे ही मैंने कुछ यहाँ पर upload कर दी है राइट क्लिक करके जब मैं करूँ है open image in new tab तो मुझे पता लगा कि यह किसी दूसरे domain को यूज कर रहा है image hosting के लिए ठीक है, और identifier कुछ अपना बना दे रहा है मतलब हमारी image तो कुछ दूसरी होगी, यहाँ पर अपना change कर दे रहा है तो अब हमारा step क्या है, हमने यहाँ पर change photo पर क्लिक करा और हमारे पास एक menu दिख जाएगा कि अपनी pictures को select करो हमने कोई भी image select कर ली और परप सूट में हमारी proxy रहेगी on तो अब जो request जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो फरप सूट की है, picture upload करने के बाद, मतलब upload पर click करने के बाद तो यहाँ पर get request गई, देखो जब हम normally photo वगर upload करते हैं तो post request जानी चाहिए, लेकिन यहाँ पर get request गई और यह जो basic for data यह image का है, जो हम अपनी image सेलेक्ट कर रहे हैं PC से, ठीक है तो और अगली request जो हमारे पास गई, वो यह onsy जो हमने file सेलेक्ट करी, उसका content type image और JP कीजिए अब यहाँ पर restriction यह थी कि ना हम svg file upload कर सकती थी इसमें java script ना ही PHP मतलब, images के अलावा हम कुछ भी upload नहीं कर सकते थी, अब यह जो request गई, इसका response मुझे देखने को मिला कि जो मैंने अपनी image upload करी, वो upload पहले हो रही है, यह का s3 packet में, यह उसका URL आगे है, देखो identify यहाँ तो इसका change है, और यह जो real वाला है, यह change है, इसका मतलब पहले s3 bucket में जाके save हो रहा है, और वो s3 bucket से यह fetch कर रहा है, और उसके बाद हमारे profile में हमें देखना है, ठीक है, अब जो अगली request का capture ही, मैं कुछ ने कर रहा हूं, मैं खली forward करते जा रहा हूं request को, वो यह report वाली यह आपको समझ में जाएगी, अगर आपको पीछे का नहीं कुछ समझ में है, तो कोई चिन्ता करने की बात नहीं, यहां से देखी, यह put request की, अब दो को image हमारा, दो को वो वाला domain आ गया, s3 bucket का read domain आ आके, वो वाला आ गया, जो हमें browser पर दिख रहा था, तो यह रहा हमारा URL, image का, जो हमारी image upload हो रही है, अब मैंने क्या करा, इस request को दिखान देना, इस request में रुप गया, और इसको मैंने repeater पर भेज़ दिया, ठीके, अब मैं चलागे IP logger पर, यहां पर location tracker का सिर्फ URL कॉपी न करके, हम pixel वाला URL कॉपी करेंगे, क्योंकि मैंने क्या बता है, वो सिर commission तभी आएगी, जब आप, देखो, pixel क्या है, मतलब image क्या है, image है, collection of pixels, तो यह pixel एक image की तरह ही काम करना है, देखो, लिखा, invisible image, हम इसकी more details पे गए, और यह वाला link जो है, वो कर लिया, copy, और अपने जो पुरानी request दी, पीछे, image वाले URL को अपने IP logger वाले, pixel वाले URL से interchange कर दिया, और यह request कर दी हमने forward, तो आप देख सकते हमारी image successfully change हो चुकी है, और हमारा IP logger वाला URL यहाँ पे साफ-साफ शो हो रहा है, अब जो भी मेरी profile पर visit करेगा, तो उसके browser में जैसे मेरी image load होने की पोशिश करेगी, तो क्या होगा, उसकी सारी details, city वगारा, coordinates, IP, सब कुछ मेरे IP logger के dashboard मेर पे show हो जाएगा, तो यही थी vulnerability अब आपके मन में कुछ सवाल आ सकते हैं, कि क्यों न हम इस URL को SSRF के लिए try कर सकते थे, लेकिन वो मैं कर चुका हूँ, जैसा कि मैंने बताया, कोई भी ping back आ ही नहीं रहा था, यहाँ पर सिर्फ वो मतलब उसको image ही चाहिए ती, और यह जो URL है, यह पिक्सल की तरह काम खर रहा है, ठीक है, और यहाँ पर आप सोच सकते हैं, कि क्यों न अटैकर अपनी website पर कोई access वाली SVG image उसको upload करता, और फिर यहाँ पर दे रहता है उसका URL, तो मैं आपको बता दूँ, जब आप जैसे profile पर गए, right click करा, इड़ को, तो जब आप इसको inspect element करोगा ना, मेरी image को, या फिर किसी के भी image को, तो आपको देखेगा कि image tag के अंदर, source attribute के अंदर वो image आ रही है, मतलब जहाँ से भी वो image fetch कर रहा है, जैसे images.example.com और यह identifier कुछ भी, ठीक है, तो by default image tag में, source attribute के हंदर, हम कोई भी URL अगर दें, तो वो execute नहीं करता है, मतलब render तो करेगा, लेकिन वो by default ब्लॉक करता है, अगर जावय स्क्रिप्ट बगर कि कुछ पेलोड होगी, और जो हमारी malicious file है, इसमें तो simple की बात है, simply बात है कि access की पेलोड होगी, तो वैसी नहीं करता है, image tag में, कोई भी src attribute के अंदर पेलोड नहीं वर करती है, इसलिए आपने देखा होगा, जो access की पेलोड होती है, वहापे कुछ इस तरीके का लिखा होता है, on error equal to alert, अभी वर करेगा क्यों, ये एक event handler है, ठीक है, इसलिए वर करेगा, ना कि इसके अंदर तो क और कुछ नहीं, तो यहाँ पर अगर मैं कोई पेलोड भी देता है, जैसे इसको मैं break करने की कोशिश करता, तो वो भी काम नहीं चलता है, जैसे कोई सोच रहा हो कि इस तरीके से हम कुछ बना सकें, तो वो मैं सब कुछ गर के देख चुका था, तो वो कुछ भी प्राम नह नहीं कर रहा था, तो यही ता इस बग में, उम्मीद है आपको पसंद आयो, मिलते पर किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद,